Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank YouTube channel पर। आज हम लोग कवर करेंगे January 2024 के Current Affairs, ठीक है, नेशनल इंटरनेशनल सारे के सारे, जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट नेशनल इवेंट्स जैसे कि आपके अवार्ड्स हो गए, ऑनर्स हो गए, प्लस आपके इंपॉर्टेंट जीआई टैग्स हो गए, जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं उसमें January में जो हुई हैं अकर उसमें सारी की सारी आपको एक वीडियो में कवर करवाने की मैं कोशिश करूंगा। 100 प्लस MCQs आपके रहने वाले हैं। अब से हम लोग Current Affairs आपके मंथली कंपाइलेशन किया करेंगे, ठीक है। हर महीने 100 से प्लस MCQs हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी जैन का कर रहे हैं, फेब फेब जैसे ही खत्म होगा तो आपका फेब का भी 100 प्लस MCQs का सेट ले आऊंगा। क्लियर भाई? तो वीकली वाला नहीं रहेगा, आपसे हम लोग मंथली करेंगे, ठीक। प्लस एग्जाम से पहले मैराथन सेशंस आपको मैं करवा दिया करूंगा, जिसमें बेस्ट फोर टू फाइव हंड्रेड MCQs हम लोग डिस्कस करेंगे, जैसे कि हम लोग करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने नया इनिशिएटिव शुरू करा है आपके लिए, monthly coverage of all important events, ठीक है, जिसमें हम लोग 100 प्लस MCQs हर महीने डिस्कस करेंगे आपके मंथली Current Affair की। प्लस आपको इसकी पीपीटी हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। पीपीटी में मैं आपको मंथली डेटा जो है वो ऐड ऑन कर दूंगा वन लाइन, वन लाइनर की शेप में, जिसमें आपको वन फिफ्टी प्लस वन लाइनर भी ऐड ऑन मिल जाएंगे। तो Telegram जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा फ्री पीडीएफ के लिए, ठीक है। कोई भी हम लोग आपसे चार्ज नहीं करेंगे जब तक हमारा चैनल है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हर एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। तो डेली Current Affairs के लिए आप हमारे इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं। प्लस कोई क्यूरी हो तो आप यहाँ पे हमें इस ईमेल आईडी पे भेज सकते हैं। और जब Telegram चैनल ज्वाइन करो तो वहां पे आपको पिंड कमेंट में, ठीक है, जो वहां पे पिंड कमेंट होगा ऊपर, वहां पे आपको हमारे WhatsApp चैनल का लिंक मिलेगा, वो भी ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। वहां डेली हम लोग एक स्टैटिक पोर्शन का टॉपिक एलिब्रेट करते हैं शॉर्ट नोट्स के थ्रू, ठीक है। प्लस साथ में Current Affairs के पोर्शन वहां पे मैं डेली अपडेट कर देता हूं, ठीक है। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन, जिसमें हम लोग 100 से ज्यादा क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? देखो भाई क्वेश्चन फर्स्ट क्या कह रहा है, first edition of a joint military exercise desert cyclone 2024, ठीक है। Desert cyclone 2024 joint military exercise है, इसका पहला एडिशन इंडिया और किस देश के साथ हुआ है, कहां पे, राजस्थान में ये कंडक्ट करवाया गया था, ठीक है। पहली चीज आपको पता होनी चाहिए, डेजर्ट साइक्लोन 2024 का कहां पे हेल्ड हुआ है भाई, दो हज़ार, राजस्थान में। क्लियर, कहां हुआ है, राजस्थान में। डेजर्ट साइक्लोन 2024 का ये हमारी फर्स्ट एडिशन थी इस एक्सरसाइज की। क्लियर, फर्स्ट एडिशन थी। तो अब आपसे नेक्स्ट पूछा है इंडिया और किसके बीच में ये एक्सरसाइज करवाई जाती है, यूएसए, यूएई, इजराइल या फिर रशिया। तो भाई ये हमारा यूएई के साथ फर्स्ट हमारी एक्सरसाइज है जो हुई है, ये फर्स्ट एडिशन था इसका 2024 का। क्लियर, आपने याद रखना है जो राजस्थान में हुआ है। क्लियर, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ भाई। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी लता मंगेशकर चौक विजिट करा है, वो कौन सी सिटी में पड़ता है? लता मंगेशकर चौक, वाराणसी, मुंबई, अयोध्या या न्यू दिल्ली? चलो हिंट देता हूं, 22 जनवरी को मोदी जी वहां पे गए हुए थे। यस बताओ भाई, राम मंदिर, ओके थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा अब आपको। Yes it's Ayodhya, clear, Ayodhya में है आपका लता मंगेशकर चौक, क्लियर, याद रखना है ये भी आपको। चलिए नेक्स्ट आ जाओ भाई, क्वेश्चन नेक्स्ट वाला। Yes, recently who amongst the following has won the 2023 world blitz chess championship open category में, जो आपका समरखंड उज्बेकिस्तान में हुआ था। यस, तो इसमें जो आपका world blitz chess championship open category का किसने जीता है, ये अभी मेल वाला पूछा गया आपसे, ठीक है, तो फीमेल भी आपको बताऊंगा, टेंशन नहीं लेनी है। Magnus Carlsen, Daniil Dubov, Vladislav Artemiev या एनिश गिरी। यस, किसने जीता है 2023 का world blitz champion chess championship? तो ये हमारा भी जीता है भाई किसने, that is Magnus Carlsen. Okay, Magnus Carlsen option A हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। बट अगर यहाँ पे हम लोग बात करें वुमेन 2023 वर्ल्ड्स ब्लिट्ज चेस चैंपियन किसने जीती है, तो ये है वैलेंटीना। कौन? वैलेंटीना ग्यूनिना। ओके, ये नाम भी आपने याद रखना है, जो रशिया की प्लेयर हैं, ये फीडे प्लेयर हैं, क्लियर, ये आपको याद रखना है। मेन मेल में आपको याद रखना है भाई क्या, मैग्नस कार्लसन, और वुमेन कैटेगरी में जो वर्ल्ड ब्लिट्ज चेस चैंपियन चैंपियनशिप है आपकी, तो uh, कौन है, वैलेंटीना गुनीना, क्लियर, वैलेंटीना गुनीना। चलिए चलते हैं भाई, बढ़े अब हमारी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, which of the following mission of Indian space research organisation that is ISRO, ठीक है, इसरो का mission which will launch the XPoSat X-ray polarimeter satellite, ठीक है, कौन सी सैटेलाइट है वो जो आपका एक्सपोसैट सैटेलाइट को लॉन्च करेगा इसरो की? P S L V C five eight, G S L V M K three, S S L V B sixteen या S L V X L two. Yes, space जो हमारा स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है दैट इज इसरो, इसको इसरो के ऊपर मैंने एक फुल फ्लेज्ड वीडियो बना रखी है, आप वहां पे Shah ISRO by Shah knowledge bank करोगे तो आपको वहां मिल जाएगी, तो वो भी जाके एक बार सर्च आउट करके जरूर देख लीजिएगा, वहां पे मैंने सारे इनके प्रोग्राम्स वगैरह बता रखे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका P S L V C fifty eight, clear, option A हो जाएगा आपका correct answer for this particular question, ठीक है भाई। तो यहाँ पे आप इसकी इन डिटेल सारी की सारी डिटेल्स देख सकते हो। ये क्या करेगा, डिग्री इन डायरेक्शन जो है वो फोटॉन्स की 50 पोटेंशियल सेलेस्टियल सोर्सेज से लेगा, ठीक है, जो एक एनर्जी बैंड होगा आपके 5 से 30 केवी का। मिशन लाइफ है इसकी 5 साल की, प्लेटफॉर्म आपका modified I M S two bus, clear, ये आपने याद रखना है। और पे लोड की अगर बात करें पोलरीमीटर इंस्ट्रूमेंट एक्सरेज पॉलिक्स है, ठीक है, जो रोमन रिसर्च इंस्टीट्यूट से है, ठीक है, याद रखना है पे लोड इसका दैट इज पॉलिक्स ओके और ऑर्बिट इसकी जो है सर्कुलर एल ई ओ पाँच सौ से 700 किलोमीटर इंक्लिनेशन इसकी रहेगी ग्रेटर देन और लेस देन 30 डिग्री क्लियर ये भी आपने याद रखना है related to XPoSat mission clear XPoSat mission okay चलो बढ़ते हैं हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया भाई recently which of the following countries has formally formally rejected the invitation to join BRICS अभी इनमें से कौन सी कंट्री थी जिसने, जिनको इनविटेशन भेजा गया था ब्रिक्स को ज्वाइन करने का बट उसने रिजेक्ट कर दिया? Yes Iran Saudi Arabia Egypt या फिर अर्जेंटीना तो यस इट्स ऑप्शन डी ठीक है, कौन सा है भाई? ऑप्शन डी है आपका correct answer it's Argentina Argentina ने अभी अभी इनविटेशन को रिजेक्ट कर दिया कि भाई हमें ब्रिक्स नहीं ज्वाइन करना। क्लियर ये भी आपको पता होना चाहिए। चलो recently which of the following state has launched the third phase of Biju Swasthya Kalyan Yojana B S K Y B S K Y कौन सी स्टेट ने अभी इसका थर्ड फ़ेज़ लॉन्च किया है? यस ओडिशा, तेलंगाना, झारखंड या West Bengal? Yes B S K Y Biju Swasthya Kalyan Yojana तो ये आपकी ओडिशा स्टेट ने लॉन्च करा है, ठीक है? ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए जी, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। PM Narendra Modi visited the home of Meera Manjhi, ठीक है, जहाँ राम मंदिर में जहाँ पे विजिट करा था नियरेस्ट हाउस, वहाँ पे इन्होंने चाय भी पी थी। Who is the tenth crore beneficiary of Ujjwala Yojana, ठीक है, तो अब आपसे पूछा गया है नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है उज्ज्वला योजना की। उज्ज्वला योजना आपकी आ, कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आती है, ministry of women and child development, ministry of rural development, ministry of petroleum and natural gas. तो यस इट्स ऑप्शन डी, ठीक है, ministry of petroleum and natural gas के अंडर आपकी उज्ज्वला योजना आती है, ठीक है, उज्ज्वला योजना। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, Recently, who amongst the following has been appointed as the 16th Finance uh, Commissioner? Yes, Chairman 16th Finance Commissioner के, uh, Commission के कौन बने हैं? Yes, N K Singh ji, Ritwik Ranjan Pandey, doctor Arvind Panagariya या डॉक्टर अरविंद सुब्रमण्यम। यस, कौन बने हैं आपके सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन? तो it's option C, that is Arvind Panagariya. Okay, doctor Arvind Panagariya ji को बनाया गया है चेयरमैन सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन का। क्लियर। चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट एडिशन आपका F I H hockey five S world cup 2024 men's and women's will be held in which of the following countries? Yes, तो हॉकी का जो वर्ल्ड कप है 2024 का, that is hockey five S, okay याद रखना है, मेन एंड वुमेन्स का, वो हेल्ड कौन सी कंट्री में होगा? सऊदी अरेबिया, यूएई, ओमान या फिर कतर? यस, तो इट्स ओमान। क्लियर, ओमान में ये हेल्ड होगा, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently who amongst the following has won the girls under 19 title at the twenty twenty three Scottish Junior Open squash held in Edinburgh Scotland? ठीक है भाई, आपसे पूछा क्या गया है यहाँ पे, कौन सी गर्ल्स अंडर 19 का जो टाइटल था स्कॉटिश जूनियर ओपन स्क्वैश का, ठीक है, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में जो हुआ था उनमें से कौन जीता था, ये टाइटल किसने जीता था जूनियर ओपन स्क्वैश का? जोशना चिनप्पा, दीपिका पल्लिकल, तन्वी खन्ना या अनाहत सिंह? यस यस, तो ये भाई जीता था आपके अनाहत सिंह जी ने। क्लियर, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ भाई। अगला सवाल आपसे पूछा गया है, recently which of the following states has announced to celebrate January fifteenth as the state sports day to celebrate the birth anniversary of wrestler Khashaba Dada Saheb Jadhav, K D Jadhav ji का जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको सेलिब्रेट करने के लिए कौन सी स्टेट ने कहा है कि 15 जनवरी को हम लोग अपना स्टेट स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट किया करेंगे? यस, मध्य प्रदेश ने कहा, महाराष्ट्र, हरियाणा या फिर उत्तर प्रदेश? यस बताइए। हाँ जी, तो इट्स महाराष्ट्र। ठीक है, किसने? महाराष्ट्र ने बोला है कि भाई हम 15 जनवरी को सेलिब्रेट करेंगे हमारा states sports day to celebrate the birth anniversary of wrestler K D Jadhav ji. Clear, wrestler हैं ये के डी जाधव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। Recently Andhra Pradesh government has increased the upper limit of financial assistant under Y S R Aarogyasri scheme from five lakh to how much amount? Ten lakh, fifteen lakh, twenty lakh या फिर फाइव लाख? यस बताओ भाई, आयुष्मान भारत योजना के अंदर सरकार क्या पांच लाख देती है? ओके, तो ये कौन देता है? सेंटर की स्कीम है वो। तो यहां पे आंध्र प्रदेश की स्टेट की स्कीम है, यहाँ क्या ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की स्टेट की स्कीम है, तो पांच लाख तक की इसके अंडर यहाँ पे क्या फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाती है। अगर कोई, अगर फुल फैमिली की या फिर फीमेल की बात करें तो वो उस केस में ये दस लाख तक की असिस्टेंट असिस्टेंस देते हैं। तो आपसे ये पूछा गया कि इस स्कीम को पांच लाख अमाउंट को बढ़ा के कितना कर दिया है, इंक्रीज की है इसकी लिमिट, तो कितनी कर दी है भाई? अब इसकी लिमिट पच्चीस लाख कर दी है। क्लियर, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका correct answer, that is twenty five lakh. Okay, चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है क्या, recently which of the following state government has announced to provide pension benefits to tribals and Dalits on reaching the age of fifty years?
यस, पहले यहाँ पे क्या था, सिक्सटी इयर्स प्लस, ठीक है, सिक्सटी इयर्स के होने के बाद वहाँ पे क्या मिलता था, पेंशन मिलती थी, ठीक है। बट इस स्टेट ने कहा नहीं भाई, हम लोग फिफ्टी इयर्स के बाद ही पेंशन देना शुरू करेंगे, क्योंकि जो आप यहाँ के ट्राइबल्स हैं, ठीक है, और जो यहाँ के दलित्स हैं, वो एज कंपेयर टू जो दूसरे अर, अपने अर्बन शहर में रह रहे हैं, जो शहरों में रहने वाले लोग हैं, इनसे जल्दी इनकी डेथ्स हो रही हैं, ठीक है। तो ये बेनिफिट्स तो उठा नहीं पा रहे, इससे अच्छा है हम लोग इसकी एज ही कम कर दें। तो अब इसको 50 साल की एज से ही पेंशन देना शुरू कर देंगे ट्राइबल्स को और दलित्स को, ठीक है। तो ये कौन सी स्टेट ने कहा है भाई, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या झारखंड? यस, तो इट्स झारखंड, क्लियर, याद रखना है आपने, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका correct answer, it's Jharkhand, clear. चलो <clears throat> यस, यहाँ आप देख सकते हो, ये पूरा मैंने यहाँ पे आपको इमेज डाल रखी है, ये न्यूज़पेपर की कटआउट है, क्लियर है, याद रखना है आपने ये। तो इसमें अब क्या है ना, ये जो इनके चीफ मिनिस्टर हैं हेमंत सोरेन जी ने, उन्होंने बोला था कि भाई इसको सिक्सटी ईयर्स को हम लोग कट करके अब सीधा पचास साल कर देंगे, ठीक है। चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है भाई, <clears throat> Recently, which of the following banks has launched e-Swarna? Okay, India's first corporate credit card on RuPay network. ठीक है, ई स्वर्णा, यस, कौन से बैंक ने लॉन्च करा है इंडिया का first corporate credit card RuPay network? यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो it's IndusInd bank. Okay, IndusInd bank, ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, इंडसलैंड बैंक, ठीक है। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया है, recently Allahabad high court has allowed the survey of the Shahi Idgah mosque complex, it is in which of the following district in Uttar Pradesh. ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ है, एक मस्जिद है, उस वो ऐसा कहा गया कि भाई यहाँ पे क्या था, हमारा मंदिर था, तो उसके लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आ, सर्वे करने की इजाजत दे दी है शाही ईदगाह मॉस्क कॉम्प्लेक्स में। तो ये आपका कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलता है, वाराणसी, लखनऊ, मेरठ या फिर मथुरा? यस, तो इट्स ऑप्शन डी मथुरा में आपको ये देखने को मिलती है, ठीक है। तो ऐसे ही आपको ज्ञानवापी मस्जिद का भी न्यूज में देखने को मिल रहा होगा। चलिए आ जाओ भाई next, zombie deer disease, clear, zombie deer disease ये जो स्प्रेड हो रही है रैपिडली वाइल्ड लाइफ में, ठीक है, यूएस के कुछ पार्ट्स में ज़ॉम्बी डियर डिजीज जो है इसको हम लोग और क्या बोलते हैं, is also known as which of the following, anthrax, foot and mouth disease, chronic wasting disease या फिर ब्रूसेलोसिस। यस, ज़ॉम्बी डियर डिजीज को हम लोग बोलते हैं भाई chronic wasting disease. Clear, chronic wasting disease, ये आपने याद रखना है। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बोला गया है यहाँ पे, Which of the following states has created a Guinness World Record for the most people performing Surya Namaskar, ठीक है, साइमल्टेनियसली एट 108 वेन्यूज। कौन सी स्टेट ने गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया कि 108 जगहों पे एट अ टाइम साइमल्टेनियसली क्या हो रहा था, परफॉर्म कर रहे थे लोग सूर्य नमस्कार, ठीक है। तो ये राजस्थान, उत्तराखंड, गुजरात या फिर तमिलनाडु, तो it's option C Gujarat state ने ये रिकॉर्ड अभी अभी प्राप्त किया भाई। चलिए नेक्स्ट आ जाइए भाई question, recently defence minister Rajnath Singh ji has inaugurated first all girls Sainik school, जिसका नाम आपको याद रखना है सामविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल, ठीक है, Samvid Gurukulam Sainik girls school at which of the following places, New Delhi में, बारामती पुणे में, वृंदावन मथुरा में या फिर जगतपुरा जयपुर में। यस, तो ये आपका वृंदावन मथुरा में आपको देखने को मिल रहा है आपका सामविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल। क्लियर, याद रखिएगा। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to the recent information by the ministry of finance, which of the following states has highest recipient under the scheme for special assistant to states for capital expenditure and investment. Capital expenditure और इन्वेस्टमेंट, हमारी जो मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, उसके अकॉर्डिंग किस स्टेट को सबसे ज्यादा स्पेशल असिस्टेंट का पैसा मिला है? पंजाब को, तेलंगाना को, महाराष्ट्र को या फिर उत्तर प्रदेश को? तो यस इट्स उत्तर प्रदेश, ठीक है। किसको मिला है भाई आपको याद रखना है, इट्स उत्तर प्रदेश, यूपी को सबसे ज्यादा पैसा यहाँ पे अलॉट हुआ है, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हो भाई उत्तर प्रदेश को मिला है सबसे ज्यादा पैसा। क्लियर, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तो चलो बढ़ते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है भैया, prime minister Narendra Modi ji will inaugurate the twenty seventh national youth festival 2024 in which of the following cities. Yes, twenty seventh national youth festival 2024 का जो हमारे नरेंद्र मोदी जी इनोग्रेट करेंगे तो वो कौन सी सिटी में कर रहे हैं? रांची, अहमदाबाद, तिरुवनंतपुरम या फिर नासिक? तो इट्स ऑप्शन डी नासिक है यहाँ पे इसका correct answer, Nashik is in Maharashtra. Clear, याद रखना है आपने। चलो आ जाओ भाई, tenth phase of Sagar Parikrama, okay, दसवां फेज सागर परिक्रमा का has been launched from which of the following places? Kochi port, Chennai port, Mumbai port या कोलकाता पोर्ट? सागर परिक्रमा, यस, इसका दसवां फेज शुरू हुआ है। तो यस बताइए भाई, तो इसमें ये अपना फिशिंग वगैरह हो गई, तो उसकी अवेयरनेस से फैलाते हैं। तो ये कहाँ से अभी अभी हुआ था? चेन्नई पोर्ट से टेंथ फेज सागर परिक्रमा का शुरू हुआ है। क्लियर, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Recently, which of the following states has issued the notification to give scheduled tribes ST status to Hatti community of Transgiri area of Sirmaur district? Sirmaur district के हती कम्युनिटी को अभी हाल ही में एसटी स्टेटस का दर्जा देने की नोटिफिकेशन दी है किस स्टेट ने? हिमाचल प्रदेश ने, उत्तराखंड, यूपी या फिर सिक्किम? यस, हती कम्युनिटी आपको कौन सी स्टेट में देखने को मिलता है भाई? That is in HP, Himachal Pradesh में। तो हिमाचल प्रदेश ने ये कहा है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Next question is Matarbari port recently seen in news is the first deep sea port. ठीक है, ये फर्स्ट डीप सी पोर्ट है uh, कौन सी कंट्री का? पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश या भूटान? यस, मतरबारी पोर्ट। ठीक है, यस, कहाँ का है ये फर्स्ट डीप सी पोर्ट? ये है भाई आपका बांग्लादेश का। बांग्लादेश का फर्स्ट डीप सी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा मतरबारी पोर्ट। क्लियर, मतरबारी पोर्ट। चलिए चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिसेंटली रीनेमिंग ऑफ कालाहांडी यूनिवर्सिटी, ठीक है, टू माँ मणिकेश्वरी, ठीक है, university has been approved, it is in which of the following states? Kalahandi university जो है इसको अभी माँ मणि मणिकेश्वरी यूनिवर्सिटी नाम चेंज कर दिया गया है, इसको अप्रूव कर दिया गया है। तो ये कौन सी स्टेट में है? झारखंड में, उड़ीसा, कर्नाटका या बिहार? तो ये सभी को पता ही होगा भाई, उड़ीसा में है ये आपकी कालाहांडी यूनिवर्सिटी, जिसको अभी अभी नाम चेंज करके माँ मणिकेश्वरी यूनिवर्सिटी कर दिया है भाई। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट वन, ठीक है, इस क्वेश्चन को अच्छे से देखना भाई। Recently cultural exchange and tourism cooperation initiative, ठीक है, between Lam Dong province and Leh Ladakh, themed Ladakh unveiled, ठीक है, जिसकी थीम क्या थी? लद्दाख अनवेल्ड। ऑफिशियली इनॉग्रेट किया गया दल दलात, ओके, दलात में, Dalat and Lam Dong province are which of the following countries. यहां पे ये पूछा गया है आपसे कि कल्चरल एक्सचेंज और tourism cooperation initiative Lam Dong province और लेह लद्दाख के बीच में हुआ, जिसका थीम था लद्दाख अनवेल्ड। ठीक है, ऑफिशियली इनॉग्रेट हुआ है कहां पे? दलात में। दलात और लमडोंग प्रोविंस जो है ये आपकी कौन सी कंट्री है, सिंपल आपसे ये पूछा गया है। वियतनाम, सिंगापुर, लाओस या फिर Cambodia. Yes, it's Dalat and Lam Dong आपको वियतनाम के प्रोविंस देखने को मिलते हैं। ठीक है, वियतनाम और लद्दाख ने, हमारी यूटी है जो, इन दोनों ने मिलकर एक कल्चरल एक्सचेंज और टूरिज्म कॉपरेशन इनिशिएटिव स्टार्ट किया है। तो इट्स वियतनाम। क्लियर, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently which of the following states has launched K smart, okay, K smart initiative. K smart नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, केरला, कर्नाटका, गोवा या राजस्थान। तो it's option A Kerala. Kerala, ठीक है, ये आपने याद रखना है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Recently, which of the following states has been ranked first in recording the highest entry in rate on interoperable uh, criminal justice system ICJS platform? Bihar, MP, Chhattisgarh या फिर उत्तर प्रदेश। आईसीजीएस इसमें आपका जुडिशरी, पुलिस के केसेस, एफएसएल प्रिजन, जो जितने प्रिजनर्स हैं जेल में, ठीक है, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर जो पब्लिक रिलेटेड कोई क्यूरीज हो रही हैं आपकी ऑनलाइन, ठीक है, ऑनलाइन कोर्स जो होते हैं आपके, तो ये वो आपका इंटर क्रिमिनल और इंटरऑपरेबल सिस्टम है आईसीजेएस प्लेटफॉर्म। तो इसमें सबसे ज्यादा कौन सी स्टेट की हाईएस्ट एंट्रीज हुई हैं, तो वो आपको देखने को मिलती है भाई उत्तर प्रदेश की। क्लियर, याद रखना है आपने, it's option D UP. Clear, चलिए, yes, important one. Next question, the Mumbai trans harbour link MTHL will be inaugurated by PM Narendra Modi ji. What is the total length of the bridge? Bridge की टोटल लेंथ कितनी होगी? 6.5, 16.5 किलोमीटर, 18.9 किलोमीटर, 21.8 किलोमीटर या फिर 29.3 kilometre. Yes, it's option C 21.8 kilometre आपको ये देखने को मिलता है। चलिए थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसकी, इसके बारे में भाई। तो ये है मिथाइल सी ब्रिज, ठीक है, क्या है M T H L, methyl sea आप इसको बोल सकते हैं, that is Mumbai trans harbour link, ठीक है, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक, ठीक है। ये चिरले से कनेक्ट करेगा आपका सेवरी, ठीक है, याद रखना है आपने ये कहां से भाई आपको चिरले से सेवरी आपका ये कनेक्ट करवा रहा है, ठीक है। जो आपको 20 मिनट का सफर रह गया आपका, जो पहले 2 घंटे लगते थे इसको कनेक्ट करने में। क्लियर, ये आपका सेंट्रल मुंबई को नवी मुंबई से कनेक्ट करवाएगा, ठीक है। सेवरी जो आपकी यहाँ पे that is in central Mumbai, तो यहाँ से आपका ये कन्वर्ट करवाएगा, कनेक्ट कराएगा आपका नवी मुंबई से। ये आपका जो M, M T H L bridge आपका जो बनाया है नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में, ये क्या किया है, इनोग्रेट करा है, ये आपने याद रखना है। तो इसकी जो लेंथ है वो है 21.8 किलोमीटर्स, ठीक है। चलिए यस भाई, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है यहाँ पे, recently which of the following states has announced the launch of Mukhyamantri Gram Gadi Yojana. Gram Gadi Yojana किस स्टेट ने अभी हाल ही में अनाउंस करी है? यस, तो इट्स झारखंड। क्लियर, याद रखना है आपने झारखंड। नेक्स्ट आपसे पूछा गया भाई, recently 82nd annual Indian History Congress 2023 was held at which of the following institution? Indian History Congress जो है आईएचसी, उसका एनुअल 82nd एडिशन जो था 2023 में हेल्ड हुआ था, तो वो कौन से इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन में हुआ है ये? Jawaharlal Nehru university, Kakatiya university Warangal, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी वाराणसी या फिर सावित्री फूले पुणे। यस, तो कहाँ पे हुआ था ये भाई आपका? That is Kakatiya university Warangal में। क्लियर, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका correct answer for this particular question. चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question, recently who amongst the following has officially assumed the charge of official spokesperson for the ministry of external affairs? Ministry of external affairs के लिए ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन अभी अभी किसने अपनी चार्ज एज्यूम करी है? रणधीर जायसवाल जी, इंदिरा मणि पांडे, सीबी जॉर्ज या अरिंदम बागची? तो इट्स रणधीर जायसवाल। क्लियर, याद रखना है आपने, रणधीर जायसवाल जी अभी ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन की चार्ज उन्होंने अज्यूम करी है। किसके spokesperson? Ministry of external affairs. Clear, चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, recently the performance linked incentive PLI scheme, ठीक है, PLI that is performance linked incentive for automobile and auto components industries has been extended by 1 year. What is the total outlay under the scheme? तो स्कीम का टोटल आउट के आउटले कितना है? यस, उनतीस हजार आठ सौ सत्तर करोड़, पच्चीस हजार नौ सौ अठतीस करोड़, पंद्रह हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़, इक्कीस हजार चार सौ अठतीस करोड़। यस, कितना है इसका टोटल आउटले? तो ये आपको देखने को मिलेगा पच्चीस हजार नौ सौ अठतीस करोड़, that is twenty five thousand nine hundred thirty eight crore. Okay, option B हो जाएगा correct answer for this question. Yes, next question पे आ जाओ भाई। Recently seen in news Mithai scheme, okay, Mithai scheme which provided which provide supports to the suffering from type 1 diabetes, which launched, हाँ, was launched by which of the following state? Yes, Mithai scheme जो है ये आपकी, ये जो प्रोवाइड करती है आपकी टाइप 1 डायबिटीज को, ठीक है, ये किस स्टेट ने लॉन्च करी? कर्नाटका ने, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या केरला? यस, किसने लॉन्च करी? तो इट्स केरला, ठीक है। ये अच्छे काम केरला ही करता है, ठीक है। जहां पे भी आपको अच्छे काम दिख रहे हो तो आंखें बंद करके आप उसको केरला को टिक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया यहाँ पे? Recently Reliance Power has signed an agreement to sell its 1200 megawatt Kalai second hydro electric power project for 128.39 crore to THDC India Limited in which of the following states? ये कहाँ पे है आपका जो uh, कलाई टू, ठीक है, कलाई टू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट जो है आपका प्रोजेक्ट, ये कहाँ पे आपको देखने को मिलता है? सिक्किम, उत्तराखंड, एचपी या Arunachal Pradesh? Yes, Kalai second hydro electric project जो है ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है। अभी अभी रिलायंस पावर ने ये साइन करा है एग्रीमेंट उसको बेचने का। किसको बेचने के लिए? THDC India limited को। कितने में? 128.39 करोड़ में। क्लियर, याद रखना है आपने, ये आपका अरुणाचल प्रदेश में देखने को आपको मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाओ भाई। Recently Odisha CM Naveen Patnaik has laid down foundation stone for rupees six thousand two hundred and twenty five crore Bhubaneswar metro rail project. What will be its total length in first phase? Yes, Odisha to boost transport service through metro rail. तो अभी इन्होंने अपना भुवने फाउंडेशन स्टोन ले डाउन करा है मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए भुवनेश्वर का फर्स्ट फेज इसका। तो ये इसकी लेंथ क्या रहेगी, 22 किलोमीटर, 24, 26 या 28? तो यस इट्स 26 किलोमीटर, ठीक है, आपको ये याद रखना है, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, PM Narendra Modi inaugurated the demonstration fast reactor fuel reprocessing plant that is DFRP at Indira Gandhi Centre for Atomic Research that is IGCAR, ठीक है। It is located in which of the following places, Kalpakkam, Kudankulam, Madurai या इरोड? यस, कहाँ पे है ये लोकेशन? तो इट्स इन कलपक्कम, ठीक है, कलपक्कम, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका correct answer for this particular question, ठीक है भाई। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently the North Eastern Handicrafts and Handlooms Development Corporation Limited that is NEHHDC has announced that it is establishing uh, Ashtalakshmi Haat and Experience Center in which of the following cities? Yes, uh, Shillong, Kohima, Itanagar या गुवाहाटी? यस बताइए भाई। तो इट्स गुवाहाटी। गुवाहाटी में अभी recently North Eastern Handicraft and Handlooms Development Corporation Limited जो है उन्होंने अनाउंस करा है कि वो एस्टेब्लिश करेंगे क्या, एस लक्ष्मी हाट, जैसे कि आपका हुनर हाट होता है उस टाइप का हाट और एक्सपीरियंस सेंटर, उसके एक्सपीरियंस सेंटर करेंगे सिटीज में, वेरियस सिटीज में। तो कौन सी सिटी में आपका ये हेल्ड होगा, that is Guwahati. Option D हो जाएगा आपका correct answer for this particular question, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे। Recently who amongst the following has been appointed as the first women president of the European Investment Bank? European Investment Bank का पहली महिला प्रेसिडेंट कौन बनी है? Janet Yellen, Kate Raworth, Nadia Calvino, Ursula Jedru von der Leyen. Yes, तो ये कौन बने हैं आपके? Nadia Calvino. Okay, Nadia Calvino आपकी पहली महिला प्रेसिडेंट बनी है यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की। क्लियर, याद रखना है आपने ये। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently which of the following has become the first union territory to implement PM Vishwakarma Yojana? PM Vishwakarma Yojana आ, पहली कौन सी यूनियन टेरिटरी बनी है जिसमें ये इंप्लीमेंट हुई है?
पुडुचेरी, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर या चंडीगढ़। तो यस, ये हमारा है हमारा प्यारा जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है भाई। तो पीएम विश्वकर्मा के बारे में एक बार देख लेते हैं। इसमें क्या है, 18 ट्रेडिशनल ट्रेड्स को कवर किया जाएगा। फर्स्ट इंस्टेंस अंडर जो होगा इसमें आपको ना विश्वकर्मा के अंडर, क्लियर। तो कैबिनेट डिसीजन था ये, 16 अगस्त 2023 को पास हुआ था ये। कारपेंटर जो सूथर होते हैं, boat maker, armourers, blacksmiths, hammer and tool kit maker, locksmith, goldsmith, potter, ठीक है, जिसको कुम्हार बोलते हैं आप लोग, स्कल्पचर, ओके, स्कल्पचर आ गया आपके पास, देन कॉबलर आ गया आपके पास, मैसोन आ गया आपके पास, बेस्कॉट, मैट, ब्रूम मेकर या फिर कॉयर वीवर आ गया, doll and amp that is toy maker आ गया आपके पास, बार्बर आ गए, नाई हो गया जो, गारलैंड मेकर आ गया, ठीक है, मालाकार हो गए, वॉशरमैन हो गया, धोबी, टेलर हो गया आपके पास, फिशिंग नेट मेकर हो गए। ये आपके पास 18 ट्रेडिशनल ट्रेड्स हैं जिनको पीएम विश्वकर्मा के तहत मदद की जाएगी भाई, ठीक है। तो चलो बढ़ते हैं हम अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल आपसे पूछा गया है, recently who amongst the following has become the first women with hundred dollar billion wealth, ठीक है, हंड्रेड बिलियन डॉलर वेल्थ जिस वुमेन की होगी पहली, ये कौन सी पहली महिला हमें देखने को मिली है? Francoise Bettencourt Meyers, Alice Walton, Julia Koch, Jacqueline Mass. Yes, तो yes it's French French Francoise Bettencourt Meyers, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ये पहली महिला है जो हंड्रेड बिलियन डॉलर वेल्थ जिनके पास है, ठीक है भाई। चलिए चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट वन, ठीक है। Recently, which of the following countries has officially declared the snow leopard, that is Panthera uncia, as a national symbol? तो किसने किया? उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, मंगोलिया या फिर किर्गिस्तान? यस, इंपॉर्टेंट वन। तो ये किसने किया भाई? आपका किर्गिस्तान ने किया। क्या किर्गिस्तान ने किया? यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्या भाई, दैट इज पैंथेरा उनसिया, ठीक है, पैंथेरा इंसिया, ये अभी किर्गिस्तान ने अपना नेशनल सिंबल घोषित किया है, नेशनल सिंबल, क्लियर, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है भाई। तो ऑप्शन डी हो जाएगा आपका correct answer for this particular question. चलो next one is, recently PM Shri Shri Narendra Modi ji has inaugurated the Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre connection, ठीक है, K L I S O F C, that is Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre connection project in Kavaratti, ठीक है, कावारती लक्षद्वीप में। What is the total link distance of the project? तो इस जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट का टोटल डिस्टेंस कितना रहेगा इस लिंक का? एक हजार आठ सौ, one, one thousand eight hundred sixty eight kilometres, two thousand one hundred fifty six kilometres, one thousand five hundred ninety eight kilometres, three thousand five hundred and twelve kilometres. Yes, कितना रहेगा इसका डिस्टेंस? तो ये है आपका एक हजार आठ सौ कितना होता है यार, <laughs> 1868, ठीक है, हिंदी में थोड़ा सा गड़बड़ है अपना, तो दैट्स वाई मैंने यहाँ पे आपको इंग्लिश में बता दिया है। चलो चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Recently Punjab government has bought the Goindwal Sahib thermal power plant for rupees 1080 crore. What is the total capacity? जो गोविंदवाल साहिब थर्मल पावर प्लांट है जो पंजाब गवर्नमेंट ने खरीदा है, ठीक है, बॉट करा है, तो उसकी टोटल कैपेसिटी कितनी है? 840 मेगावाट की है, 920 मेगावाट की, 710 मेगावाट की या 540 मेगावाट की? तो ये आपको 540 मेगावाट की इसकी कैपेसिटी देखने को मिलती है, ठीक है भाई। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रिसेंटली काबिल, काबिल आप इसको बोल सकते हैं, खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, ठीक है, KABIL has announced an investment of rupees 211 crore, that is 25.712 million dollar for exploration stage activities in 5 lithium blocks, ठीक है, लोकेटेड इन फियाम्बाला, ठीक है, Fiambala area of which of the following countries? Fiambala area कौन सी कंट्री में लोकेटेड है जिसमें हम लोगों ने 5 लिथियम ब्लॉक्स स्टेजेस एक्टिविटी के एक्सप्लोरेशन के लिए इन्वेस्टमेंट की है 211 करोड़ की। काबिल ने अभी अभी अनाउंस करा था इसका। तो अर्जेंटीना, बोलीविया, चिले या फिर ऑस्ट्रेलिया में है आपका फियम्बाला। फियम्बाला आपकी लोकेशन जो है ये आपको अर्जेंटीना में देखने को मिलती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। हमारे लिथियम रिजर्वायर कहाँ कहाँ है? अभी सलाल, हयामा जम्मू एंड कश्मीर में देखने को मिला था, राजस्थान में देखने को मिला था हमें, ठीक है। उसके बाद हमें छत्तीसगढ़ में तो देखने को मिलता है, मेघालय में है, नागालैंड में है, अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। वर्ल्ड के टॉप 5 लिथियम रिजर्व्स कहाँ कहाँ हैं भाई, ठीक है, Bolivia, Argentina, Chile, Australia, China, ठीक है। तो ये आपको सारे कुछ इंपॉर्टेंट देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। आ, उसके बाद five point nine million block J and K में हमें देखने को मिले थे, ठीक है, ये आपने याद रखना है। चलो यस, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। सेक्शन 1062 ऑफ द भारतीय न्याय संहिता B N S recently seen in news provides for maximum imprisonment for how many years in hit and run road accident case. अभी अभी जो ट्रक वालों ने कर दिया था, ठीक है भाई, आ, तो वो क्या था, सेक्शन 106 सब सेक्शन 2 जो भारत, भारतीय न्याय संहिता के अंदर आता है, उसमें न्यूज में देखा गया तो मैक्सिमम इम्प्रिजनमेंट कितने साल की होगी हिट एंड रन रोड के केसेस में, 5 साल, 7 साल, 8 साल या फिर 10 साल। यस, कितने साल की सजा होगी, तो वो आपकी 10 साल की सजा देखने को आपको मिलती है, 10 इयर्स। क्लियर। चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई। Recently which of the following security forces has launched the grievance redressal portal अवाम से अवाम के लिए। यस, अवाम से अवाम के लिए अभी अभी ये जो पोर्टल है ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल, ये अभी अभी किसने लॉन्च करा है?
बीएसएफ फोर्स ने, उत्तर प्रदेश पुलिस ने, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने या इंडियन आर्मी? तो ये हमारे जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने लॉन्च करा है आवाम से आवाम के लिए। क्लियर, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए जी आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently New Space India Limited NSIL has announced to launch G SAT twenty satellite G SAT N two, ठीक है, on which of the following launch vehicle, कौन सी लॉन्च व्हीकल पे इसको अभी लॉन्च करा जाएगा? एल लाइट व्हीकल थ्री, ठीक है, Ariane five, P S L V XL, Falcon nine. Yes, कौन सी व्हीकल पे इसको लॉन्च किया जाएगा? तो फैल्कन नाइन से। क्लियर, याद रखना आपने फैल्कन नाइन से। चलो आ जाओ भाई next question. Recently ArcelorMittal has partnered with which of the following institution to develop hyperloop technologies? ठीक है, आर्सेलर मित्तल ने अभी अभी पार्टनर करा है किस डिपार्टमेंट में, जो आपको नीचे ऑप्शन में दिख रहे होंगे, हाइपरलूप हाइपरलूप टेक्नोलॉजीज को डेवलप करने के लिए। IIT science Bengaluru, I Raman research institute Bengaluru, IIT Madras, IIT Bombay. तो यस, ये किसके साथ करा है आर्सेलर मित्तल ने? आईआईटी मद्रास, ठीक है, Indian Institute of Technology Madras के साथ इन्होंने अभी अभी पार्टनरशिप करी है। ठीक है, चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ग्रीन कवर इंडेक्स, ठीक है, ग्रीन कवर इंडेक्स जो है ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन आपकी आ, आ, करती है, एग्री करा है डेवलप करने के लिए ग्रीन कवर इंडेक्स को। ठीक है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो है हमारी एनएचएआई, इसने साइन करा है एग्रीमेंट कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, ये दोनों मिलकर आपका ग्रीन कवर इंडेक्स बनाएंगे। Clear, NITI Aayog, New Space India Limited, Google Maps या National Remote Sensing Centre Hyderabad NRSC. Yes, तो ये किसने करा है? NRSC, that is National Remote Sensing Centre Hyderabad के साथ मिलकर एनएचएआई ने एग्रीमेंट करा है ग्रीन कवर इंडेक्स डेवलप करने के लिए। क्लियर है, चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है, recently the Central Council for Research in Ayurvedic Sciences CCRAS, that is Central Council for Research in Ayurvedic Sciences, and which of the following organization has launched SMART 2.0, that is Scope for Mainstreaming Ayurvedic Research uh, among Teaching Professionals program. तो किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर CCRAS ने स्मार्ट टू को लॉन्च करा है? बैद्यनाथ से National Commission for Indian System of Medicine के साथ, Indian Council and Medical Research के साथ, Ayurvedic Medical Association of India के साथ मिलके स्मार्ट 2.0 लॉन्च किया है। तो ये आपका National Commission for Indian System of Medical Science के साथ मिलके ये अभी अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है स्मार्ट 2.0, स्मार्ट 2.0। क्लियर है, चलिए Next question is who amongst the following has officially assumed the charge of Vice Chief of Naval Staff? Indian Navy के Vice Chief of Naval Staff अभी अभी ये चार्ज किसने लिया है? Vice Admiral Rajesh Pendharkar, Vice Admiral Sanjay Jai Singh, Vice Admiral Venam Srivastava, Vice Admiral Dinesh K Tripathi. Yes, तो ये अभी अभी चार्ज मिली है वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी जी ने अभी Vice Chief of Naval Staff, Indian Navy के Vice Chief of Naval Staff, that is option D. Clear? चलो next is recently which of the following state government has launched the Gunotsav 2024? Gunotsav 2024 assessment students की परफॉर्मेंस के लिए ये अभी अभी लॉन्च करा है किस स्टेट ने? उत्तर प्रदेश, आसाम, राजस्थान या बिहार? यस, किस स्टेट ने किया है गुणोत्सव 2024? तो ये किया है आपके आसाम ने, ठीक है, आसाम आसाम स्टेट ने ये अभी अभी गुणोत्सव 2024 लॉन्च करा है। चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई। Recently Adi Kekir handmade carpets by Tibetan settlers and Wancho wooden craft has received geographical indication tag from which of the following states? Yes, uh, that is handmade carpets हैं आपकी आदि केकर और वांचो वुडन क्राफ्ट है, इनको जीआई टैग मिला है कौन सी स्टेट से? सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश या उत्तराखंड? जीआई टैग्स, ठीक है, जीआई टैग्स की मैंने एक फुल फ्लेज्ड वीडियो डाली है जिसमें अप्रॉक्स आपको हंड्रेड प्लस, ठीक है, हंड्रेड प्लस जीआई टैग्स आपको इंपॉर्टेंट वाले मैंने सारे कवर करवाए हैं MCQs के साथ। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वो भी एक बार जाके ज़रूर देखिएगा। आपके एग्जाम में अगर जीआई टैग का क्वेश्चन आया तो उस वीडियो से बाहर नहीं आएगा, ये मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। आदि कीकर जो आपकी तिब्बतर सेटलर्स ने बनाई हुई है handmade carpets, Wancho wooden craft, इन दोनों को अभी अभी अरुणाचल प्रदेश के ये दो प्रोडक्ट हैं जिनको जीआई टैग मिला है। ठीक है भाई, ये आपको दिख रहा होगा। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently Lanjia Saora painting has received GI tag from which of the following states? Lanjia Saora painting Jharkhand, Odisha, Chhattisgarh या वेस्ट बंगाल? कौन सी स्टेट का है ये प्रोडक्ट लंजिया सौरा पेंटिंग जिसको अभी अभी जीआई टैग मिला है? तो ओडिशा का है ये प्रोडक्ट। ठीक है, आओ एक बार रिवाइज कर लेते हैं भाई आपके ओडिशा के जीआई टैग्स। ठीक है, ओडिशा के सेवन प्रोडक्ट्स हैं जिनको अभी तक जीआई टैग मिला है। लंजिया सौरा पेंटिंग आपने देख लिया। Next one is Dungaria Kondh embroidered shawl, ये आपको दिख रही होगी यहाँ पे। देंखल मागजी, ये आपकी फूड है, यहाँ पे आपको ये दिख रही होगी। Next one is Simlipal काई चटनी, ये आपको दिख रहा होगा मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट आपकी जो ओडिशा की है। नया घर केतामुंडी ब्रिंजल, ये जो ब्रिंजल है बैंगन, ये इनको भी यहाँ पे ओडिशा की जीआई टैग मिल चुका है।
कारापुट काला जीरा राइस, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा कालापुट काला जीरा राइस, ठीक है, ये जीरे की तरह राइस होता है। खजूड़ी गुड़ा, गुड़ा मतलब गुड़ मतलब जैगरी, ठीक है, तो ये खजूड़ी गुड़ा, ये आपका गुड़ होता है उड़ीसा का, इसको भी जीआई टैग मिल रखा है उड़ीसा से। तो उड़ीसा के सात प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है। तो हो गई रिवीजन, चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। चलिए, recently India has nominated which of the following cities for wetland city accreditation WCA scheme under Ramsar Convention. Ramsar Convention के अंदर WCA के स्कीम में आ, कौन सी सिटी को नॉमिनेट किया? न्यू दिल्ली, बेंगलुरु, हैदराबाद, लखनऊ, वाराणसी, कानपुर, इंदौर, भोपाल, उदयपुर, भुवनेश्वर, चेन्नई या फिर आ, या चंडीगढ़। ये चारों में से कौन सी ऑप्शन हमारा है करेक्ट आंसर? तो it's Indore, Bhopal and Udaipur. Clear, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन सी है आपका करेक्ट आंसर। रामसर साइट्स, हमारी जो रामसर साइट टोटल कितनी थी पहले? 75, अभी अभी पाँच और ऐड हुई हैं, ठीक है, तो जिसके साथ मिलके हमारी कितनी होगी? 80। ये जो नई पाँच हैं इनमें से तीन हैं आपकी किसकी? तमिलनाडु की और दो हैं आपकी कर्नाटका की। तो क्लियर, ये पाँच आपकी अभी नई ऐड हुई हैं जिसकी वजह से हमारी आठ हो गई हैं टोटल रामसर, अस्सी हो गई हैं रामसर साइट्स। इसमें भी आपकी फुल फ्लेज वीडियो जल्दी ही आएगी जिसमें पहले सारे के सारी स्टेट वाइज आपको अस्सी रामसर साइट्स बताऊँगा, फिर हम लोग MCQs डिस्कस करेंगे। क्लियर, चलो आ जाओ भाई next question. First edition of the Uttar Purvi Mahotsav 2024 will be held in which of the following city. कौन सी सिटी में पहला एडिशन उत्तर पूर्वी महोत्सव 2024 का आपका uh, करवाया जाएगा? न्यू दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद या अयोध्या? यस, उत्तर पूर्वी महोत्सव ये आपका न्यू दिल्ली में देखने को मिला था इसका पहला एडिशन, ठीक है। इसकी थीम क्या थी? उत्तर पूर्वी महोत्सव 2024 की थीम थी आपकी अष्टलक्ष्मी की पहचान विकसित भारत की शान, ठीक है, अष्टलक्ष्मी की पहचान विकसित भारत की शान, ये थी इसकी भाई क्या आपकी थीम। थीम आपको पता होना चाहिए, आपको पता है एग्जाम में थीम्स पूछी जाती हैं, ठीक है। चलिए, recently department of school education and literacy has launched Prerna an experimental learning programme, ठीक है। प्रेरणा प्रोग्राम जो है ये रन करेगा vernacular school in which of the following city में? यस, वाराणसी, चेन्नई या फिर वडनगर या कोची, कौन सी सिटी में? तो इट्स वडनगर। क्लियर, ये आपको याद रखना है, इट्स वडनगर। चलिए, recently government of India has extended the deadline for the completion of Bharatmala Pariyojana phase one, ठीक है, भारतमाला परियोजना फेस वन की डेडलाइन को एक्सटेंड कर दिया गया है to which of the following year, किस साल हमने कहां तक इसको एक्सटेंड खींच दिया गया है? पच्चीस छब्बीस, छब्बीस सत्ताईस, सत्ताईस अट्ठाईस या अट्ठाईस उनतीस। तो ये आपकी एक्सटेंड करके सत्ताईस अट्ठाईस, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ठीक है भाई। <clears throat> चलिए, नेक्स्ट आ जाओ भाई, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Recently it was informed that more than one crore people have been screened for sickle cell disease. Okay, sickle cell disease under national sickle cell anaemia elimination mission. National sickle cell anaemia elimination mission है एक, उसके अंदर हम लोगों ने क्या देखा कि एक करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं वो स्क्रीन्ड हुए हैं सिकल सेल डिजीज के लिए, ठीक है। और हमारा जो इसका एम है एलिमिनेट करना सिकल सेल एनीमिया को इंडिया से, वो एम क्या है, हमारा टारगेट क्या है, किस साल तक हमें इसको एलिमिनेट करना है? दो हज़ार तीस, दो हज़ार पैंतीस, दो हज़ार सैंतालीस, दो हज़ार पच्चीस। यस, सिकल सेल एनीमिया। तो ये हमारा जो टारगेट है भाई, ये क्या है हमारा दो हज़ार सैंतालीस तक हमारा टारगेट है हमारा इसको एरेडिकेट करने का। सिकल सेल ये हमारा क्या है, ब्लड फ्लो को क्या करता है, एम्पीड कर देता है। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये सिकल सेल एनीमिया ये आपको क्या करता है, हीमोग्लोबिन में जाके मिल जाता है और सिकल सेल के पे डिफेक्ट करके हमारे जो फ्लो होता है उसकी वजह से रोक देता है ब्लड के फ्लो को। क्लियर, उसकी वजह से पेन होता है, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है, तो इसको हम लोग सिकल सेल एनीमिया कहते हैं और इसको हम लोगों ने ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक एरेडिकेट करना है इंडिया से। क्लियर, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ भाई। Recently which of the following has become the first state in India to map all 784 incident black spots using Mappls app for Map My India? Yes, Mappls app use करके मैप माई इंडिया का स्पॉट्स किया है एक्सीडेंट ब्लैक स्पॉट्स, ठीक है। तो ये कौन सी स्टेट पहली बनी है, पंजाब, यूपी, हरियाणा या महाराष्ट्र? यस, तो ये बनी है पंजाब। क्लियर, ये आपने याद रखना है Punjab. Recently Sundarban honey, black Nunia rice and Tangail Gorod and Kadiyal saris have received GI tag from which of the following states? ये सभी जो आपको प्रोडक्ट्स दे रखे हैं, सुंदरबन हनी है, ब्लैक नूनिया राइस है, उसके बाद तंगेल है, गोरोड है एंड काडियाल सारीज हैं। इन सभी प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है कौन सी स्टेट से? झारखंड, वेस्ट बंगाल, असम या फिर छत्तीसगढ़? यस, तो ये आपको वेस्ट बंगाल के प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। ये सारे के सारे इमेजेस यहाँ आपको दिख रही होंगी। तो इन सभी को क्या मिला है भाई यहाँ GI tag from West Bengal. Clear, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलो अगर हम लोग थोड़ा सा रिसेंट जीआई टैग प्रोडक्ट्स देख लें, मोस्ट रिसेंट वाले, गुजरात की कच्ची देसी खारेक, ठीक है, ये क्या है, ये आपको डेट्स देखने को मिलती हैं, दैट इज खजूर, ठीक है। क्या है ये कच्ची खारेक, ये प्रोडक्ट है जो डेट पाम हार्वेस्ट होती है खलाल, ठीक है, फ्रेश स्टेज पे। तो ये आपको बोल्ड, क्रिस्प और स्वीट देखने को मिलती है। इनका जो कलर है ये येलो टू रेड रहता है और मिक्स्ड कलर रहता है आपका, variant of yellow, red and green. इसका जो कलर ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। कच्ची खरक ये कल्टीवेट होती है अंडर हॉट एरिड जोन जो गुजरात का रहता है, कच्छ डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में आपको ये देखने को मिलती है, ठीक है। ये क्या है, एक डेट है जो आपकी गुजरात से इसको जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें जम्मू एंड कश्मीर की, जम्मू एंड कश्मीर के रामबन के अनारदाना को जीआई टैग मिला है। रामबन अनारदाना जिसको लोकली ध्रुनी कहते हैं, क्या कहते हैं? ध्रुनी, याद रखना है आपने ये। ये फ्रूट ट्री ग्रोइंग है जो वाइल्ड एरिया में हिली ट्रैक्ट्स पे ये जंगलों में उगता है। बिटवीन थाउजेंड से two hundred and two thousand five hundred mean sea level के अबव, ठीक है, वहाँ पे जा ये उगता है अनारदाना, जिसका साइंटिफिक नेम आपको देखने को मिलेगा पुनिका ग्रांटानम, ठीक है। ये फ्रूट बेयरिंग डेसिडियस श्रब है जो आपको स्मॉल ट्री ग्रोइंग देखने को मिलता है, पाँच से आठ मीटर ही होता है, सोलह से छब्बीस फीट टॉल आपको देखने को ये मिलेगा। रामबन अनारदाना जो है ये लार्ज एवरग्रीन श्रब है जो अभी मैंने आपको बताया, डेसिडियस श्रब भी है ये। ये फ्लोर है वो कलेक्ट किया जाता है हिल्स रामबन के, डोडा के, राजौरी के, उधमपुर और रियासी डिस्ट्रिक्ट के हिली एरियाज में आपको ये देखने को मिलता है हमारे जम्मू एरिया के हर साल, ठीक है। अगर आप लोग जम्मू से श्रीनगर बाई रोड गए हो तो वहां पे आपको पीड़ा वाले एरिया में, ठीक है, राजमा चावल बहुत फेमस है, वहां पे अनारदाना की चटनी साथ में सर्व की जाती है। तो ये था जम्मू एंड कश्मीर का अनारदाना। जम्मू एंड कश्मीर का सुलाई हनी भी है जिसको जीआई टैग मिला है, ये भी आपको याद रखना है। बसोली पेंटिंग है, ओके, बसोली पेंटिंग है, क्लियर है। उसके बाद आपको भद्रवाही राजमा है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट थे जो न्यूज़ में थे, इसलिए आपको ये मैंने सारे रिवाइज करवा दिए हैं। बाकी जीआई टैग में हमने लास्ट क्वेश्चन पे जम्मू एंड कश्मीर के सारे के सारे मैंने आपको वहां पे अच्छे से रिवीजन करवाई है, तो वहां पे जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा भाई। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Doctor S Jaishankar will represent India at the nineteenth non aligned movement NAM summit 2024 in Kampala. It is in which of the following countries? Kampala आपको कौन सी कंट्रीज में, कंट्री में देखने को मिलती है? घाना, उगांडा, इथोपिया या तंजानिया? यस, तो it's in Uganda. Clear, option B हो जाएगा आपका correct answer for this particular question, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पे नैम समिट 2024 की थीम क्या थी, तो थीम थी deepening cooperation for the shared global affluence, ठीक है। ये थीम भी आपको याद रखनी है नैम समिट 2024 की। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। Recently which of the following countries has signed the long term agreement for the export 10,000 megawatt power to India in next 10 years? किस देश ने इंडिया के साथ साइन करा है कि भाई वो एक्सपोर्ट करेंगे क्या दस हजार मेगावाट पावर इंडिया को नेक्स्ट दस साल तक? नेपाल के साथ, भूटान, बांग्लादेश या म्यांमार? यस, तो ये हमने नेपाल के साथ साइन करा है, ठीक है, नेपाल, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका correct answer, that is Nepal. Clear. चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहा गया है, recently which of the following has been awarded with Rashtriya Khel Protsahan Puraskar 2023 in encouragement to sports through corporate social responsibility category. तो किसको मिला है ये? एनटीपीसी लिमिटेड को, जैन डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी बेंगलोर को, या फिर ओडिशा माइनिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड को, या यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली को। तो इट्स ऑप्शन है सी, ओडिशा माइनिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड को यह अवार्ड से नवाजा गया है, दैट इज राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023। ठीक है, चलिए यस, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो identification of nourishing budding young talent, ये किसको मिला है? Jain deemed to be university Bengaluru को। ठीक है, ये आ, इस कैटेगरी में किसको मिला है? बेंगलुरु को मिला है। Encouragement to sports through corporate school responsibility Odisha mining corporate limited को। ये दो आपने अवार्ड याद रखने हैं अंडर राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023। ठीक है, ये दो कैटेगरीज हैं इनकी सब कैटेगरीज इस अवार्ड के अंडर। तो पहला Jain deemed to be university Bengaluru, then Odisha mining corporate limited को ये दो अवार्ड मिले हैं। <clears throat> ठीक है भाई, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently union cooperation minister Amit Shah has launched the e Samriddhi portal for the procurement of which of the following crops? Sugarcane, toor dal, cotton या जूट? तो यस, इट्स ऑप्शन बी तूर दाल। क्लियर, तूर दाल। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently Adidas has announced to set up its first and only global capacity centre GCC in Asia outside China in which of the following countries? Adidas ने अनाउंस करा है वो अपना पहला और ओनली ग्लोबल कैपेसिटी सेंटर खोलेंगे एशिया में चाइना के बाहर। ठीक है, पहली बार चाइना के बाहर। तो वो कौन सी सिटी है? अहमदाबाद में, मुंबई, कोलकाता या चेन्नई? यस, तो एडिडास ने अनाउंस करा है चेन्नई का। क्लियर, कहाँ पे? चेन्नई। ऑप्शन डी है आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया भाई? Recently union minister Piyush Goyal has inaugurated the sixteenth Indian India international jewellery show IIJS signature 2024 in which of the following cities? Piyush Goyal ji ने अभी सोलहवां India international jewellery show IIJC JS signature 2024 को uh, कौन से सिटी में इनोग्रेट करा? न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, सूरत या मुंबई? तो इट्स मुंबई। ठीक है, मुंबई में इन्होंने इनोग्रेट कराई है। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently the second test match between India and South Africa in January 2024 was the shortest test match in the history of cricket. It was held at which of the following places? India और साउथ अफ्रीका का मैच हुआ था जनवरी 2024 में, जो शॉर्टेस्ट टेस्ट मैच था हिस्ट्री ऑफ क्रिकेट में। तो ये कहाँ हुआ था? सेंचुरियन में हुआ, केप टाउन में हुआ, जॉन्सबर्ग में हुआ या डरबन में हुआ? तो इट्स इन केप टाउन। ठीक है, केप टाउन में ये मैच हुआ था। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Union cabinet chaired by PM Narendra Modi has approved the Prithvi Vigyan, Prithvi Vigyan that is scheme of the ministry of earth sciences जो इंप्लीमेंट होगी किस पीरियड में, 20 से 25, 21 से 26, 22 से 27 या 23 से 28। यस, तो इट्स 2021 से 2026 तक। क्लियर है, याद रखना है ये आपने, ठीक है। तो पृथ्वी से, पृथ्वी विज्ञान स्कीम जो इनका इनकम्पासेस करेगी आपके 5 ऑन गोइंग सब स्कीम्स को, कौन कौन सी हैं ये, atmosphere and climate research modelling observing system and services across को, उसके बाद ocean services modelling application resource and technology O smart को, polar science cryosphere research that is PASER को, सिस्मोलॉजी एंड जियो साइंसेस सेज को, research education training and outreach that is reach out को, ये सभी पाँच सब स्कीम्स को इनकम्पास करेगी आपकी पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी विज्ञान, ये आपने याद रखना है जो आपका 21 से 26 तक रहने वाली है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाओ भाई। Recently the Union Cabinet has approved the memorandum of understanding signed between uh, ISRO, that is uh, Indian Space Research Organization, uh, and which of the following organization for cooperation of development of joint small satellite? Japan Aerospace Exploration uh, Agency, that is uh, JAXA, United Arab Emirates Space Agency, Nepalese Space Research Organization, Mauritius Research and Innovation Council. किसके साथ अभी अभी इन्होंने एमओयू साइन करा है? तो it's Mauritius Research and Innovation Council. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Recently, the Union Cabinet has approved the signing of MOU, Memorandum of Understanding, between India and which of the following organization for supporting Indian Railways, clear, to achieve mission net zero carbon emission by 2030, ठीक है, under the South Asia Regional Energy Partnership Initiative, ठीक है, S A R E P SAREP, that is South Asia Regional Energy Partnership Initiative के अंडर इंडियन इंडिया ने किस देश के साथ एमओयू साइन करा है या फिर किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ एमओयू साइन करा है ताकि इंडियन रेलवेज में mission net zero carbon emission हम लोग दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तीस तक अचीव कर सकें। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ, वर्ल्ड बैंक के साथ, United States Agency for International Development के साथ, Japan International Cooperation Agency JICA के साथ। यस, तो ये हमने करा है भाई United State Agency for International Development के साथ एमओयू साइन करा है ताकि जो हमारी इंडियन रेलवेज है वो अचीव कर सकें mission net zero carbon emission 2030 तक। क्लियर है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई हमारे पास, देखिए। Recently the Border Road Organisation BRO has successfully used Rejupave, okay, Rejupave technology to build high technology bituminous road sections at Sela Tunnel and LGG Damteng Youngstang, okay, in Arunachal Pradesh. These have been constructed under which of the following project? कौन से प्रोजेक्ट के अंडर ये जो आपको रोड सेक्शंस देखने को मिली है सेना टनल की, एलजीजी धंगतैन यक्सेंग अरुणाचल प्रदेश में, जहां पे हमने रिजू पेव टेक्नोलॉजी यूज करी है सक्सेसफुली, बीआरओ ने यूज करी है, तो कौन सा प्रोजेक्ट था? Project Vartak, project Himank. Project Himank का आपका जो फाका एग्जाम था, ठीक है, उसमें ये आपका पूछा गया था। क्लियर, याद रखना है आपने ये। प्रोजेक्ट उदायक, प्रोजेक्ट धनतक, तो इट्स प्रोजेक्ट वर्तक। क्लियर, याद रखना है आपने, जिसमें आपका रिजू पेव टेक्नोलॉजी यूज की गई थी, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, प्रोजेक्ट वर्तक। क्लियर है, चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, who amongst the following has been nominated as the chairman of Supreme Court Legal Services Committee? ठीक है, Supreme Court Legal Services Committee के चेयरमैन अभी अभी किसको नॉमिनेट करा गया? जस्टिस संजय कौल जी को, जस्टिस संजीव खन्ना जी को, justice Hima Kohli ji, justice B R Gavai ji. Yes, किसको किया गया है अभी नॉमिनेट? तो ये है justice B R Gavai. Option D है आपका करेक्ट आंसर। चलो भाई आ जाओ फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently which of the following companies has collaborated with the Digital Bridge Group, ठीक है, DBG, for the formation of independent company named Articulate AI. Articulate, ठीक है, एट, आर्टिकुल एट, ये आपने याद रखना है, यूनिक नेम आर्टिकुलेट एआई जो है इंडिपेंडेंट कंपनी है जिसका नाम इन्होंने अभी अभी क्या किया था, कोलैबोरेट करा था डिजिटल ब्रिज ग्रुप के साथ फॉर्मेट करने के लिए क्या, आर्टिकुलेट एआई। तो किसके साथ, मेटा के साथ, अमेजन के साथ, इंटेल के साथ या नेविडिया के साथ कोलैबोरेट करा था? किसके साथ करा था? डिजिटल ब्रिज ग्रुप ने। यस, तो it's with Intel, okay, Intel के साथ इन्होंने कोलैबोरेट करा था, कोलैबोरेट करा था, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। यस, आ जाओ भाई next question. Second edition of the I I N V T I V E, ठीक है, इन्वेंटिव 2024 जो होस्ट कहां पे की जाएगी, किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा की जाएगी? यस, इन्वेंटिव 2024 का जो सेकंड एडिशन है ये कहां पे होस्ट होगा? Indian Institute of Technology Hyderabad, Indian Institute Institute of Technology Delhi, Indian Institute of Technology Bombay, Indian Institute of Technology Madras. Yes, तो ये कहाँ होगा भाई? Indian Institute of Technology Hyderabad में होस्ट की जाएगी सेकंड एडिशन ऑफ इन्वेंटिव 2024, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है भाई। तो ये थे भाई आज के हमारे best 100 plus MCQs of month Jan, ठीक है, January 2024 के हमने डिस्कस करे हैं अभी कितने 100 से ज्यादा MCQs थे ये सारे। तो ऐसे ही मंथली compilation हर महीने आपको मिलेगी Current Affairs की, ठीक है। तो बाकी शॉर्ट वीडियोस आपको पता है डेली मिलती हैं। साइंस की क्लासेस हमारी रेगुलर चल रही हैं रात को साढ़े नौ बजे से, वो क्लासेस भी ज़रूर से देख लीजिएगा। बाकी कमेंट सेक्शन में आ, इस वीडियो का फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जितने आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स या फिर फीडबैक आपका अच्छा आएगा तो आपकी जो फेब मंथ है जो अभी चल रहा है, फेब मंथ की Current Affairs भी आपकी 100 प्लस MCQs का फिर जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि प्रीवियस ईयर्स के भी आपको मंथ वाइज कंपाइल करवाऊं तो मैं वो भी करवा दूंगा, बस आपके कमेंट्स की देरी है मुझे, ठीक है। बाकी आप लोग अगर प्लेलिस्ट देखेंगे वहां पे तो Current Affairs, ठीक है, Current Affairs ईयरली, तो वो मैंने आपको 2023 के, ठीक है, Current Affairs ईयरली 2023 के ऑलमोस्ट सारी इंपॉर्टेंट Current Affairs वहां पे मैंने आपको करवाए हैं। वहां आपको सेट 8 देखने को मिल रहे होंगे, ठीक, उस प्लेलिस्ट में 8 सेट हैं जो मैंने आपको MCQs वाइज करवाए हैं, प्लस आपका एक मैराथन सेशन लिया था, ठीक है, मैराथन सेशन भी लिया था मैंने आपके, वो कोई आपका I think 2 घंटे 10 मिनट का होगा। तो ये सारी क्लासेस भी आप लोग एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। फिर अगर आपको लगेगा कि हाँ सर 2023 को मंथली भी आप लास्ट 6 मंथ्स के करवा दीजिए क्योंकि एग्जाम आपके आ रहे हैं, तो उसके लिए मैं वो भी आपको करवा दूंगा। तो बट वो वीडियोस जाके ज़रूर से देख लीजिएगा। आपके एग्जाम में एग्जामिनर का मेन फोकस होता है आपके अवार्ड्स पे, ये आपने याद रखना है। अवार्ड्स हो गए, ठीक है, अवार्ड्स प्लस स्पोर्ट्स की इवेंट्स, और उसके साथ साथ आपको अगर मैं बात करूं कोई इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हो गए, तो ये सब चीज़ें आपको एग्जामिनर पूछता है, तो इन सभी चीज़ों पे आपने ध्यान रखना है, ठीक है। अब जो एग्जाम का लेवल है वो थोड़ा सा बढ़ रहा है, तो इसलिए आपको तैयारी भी थोड़ा सा दो स्टेप बढ़ के ही करनी पड़ेगी। तो चलो भाई, लेता हूं आपसे अलविदा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक तो आप लोगों ने कर ही दिया होगा, और सब्सक्राइब करने के बाद ये बेल आइकॉन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। तो तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें। God bless you, keep learning, keep sharing.